Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम सिंगल कलर का एक डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। देखिए यहाँ पर इसके लिए हमने फंदे डाल लिए हैं। फंदे हमें लेने हैं फोर के मल्टीपल में प्लस वन, फोर के मल्टीपल में प्लस वन करके फंदे लेंगे तो ये डिज़ाइन आपका किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई बहुत ईजीली हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर सत्रह फंदे लिए हैं। इसमें हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखेंगे। रो वन हम बनाएंगे इसकी राइट साइड से। देखिए डिज़ाइन की हम राइट साइड में हैं और सारे फंदों को हमें सीधा बुनते हुए इस रो वन को कंप्लीट करना है। देखिए एक एक करके सारे फंदों को हमने यहाँ पर सीधा बुनना है। ये देखिए पहली सिलाई रो वन हमारी कंप्लीट हो गई। अब आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। यहाँ से हम डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए कैसे बनाएंगे। पहला फंदा ये हम उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए ये फंदा हमने उल्टा बुन लिया। अब देखिए हमें क्या करना है, तीन फंदे हम एक साथ लेंगे सिलाई पर, एक दो और तीन। ये देखिए तीन फंदे हमने यहाँ पर सिलाई पर लिए। इन तीनों को हम एक साथ उल्टा बुनेंगे। ये देखिए तीनों को हमने एक साथ बुना। अभी हम इन देखिए इनको सिलाई से नहीं छोड़ेंगे। लेफ्ट सिलाई में अभी भी हमारे फंदे हैं। धागा वापस आगे घुमाएंगे। ये देखिए इस तरह से सिलाई पर हम धागा घुमाते हुए इसको आगे लेकर आएंगे और फिर से इन्हीं तीन फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। देखिए तीन फंदों पर हमने वर्क किया और हमारी सिलाई में देखिए वापस से तीन फंदे आ गए। पहले हमने बुना, फिर धागा घुमाया और फिर बुना। तो इस तरह से ये तीन फंदे कंप्लीट हो गए। अब एक फंदा उल्टा बुनेंगे। इस तरह से ये देखिए चार फंदों का हमारा डिजाइन हो गया। पहला एज स्टिच इसको छोड़ देंगे। इसके बाद देखिए तीन फंदे एक साथ बुनकर हमने ये डिजाइन बनाया और एक फंदा उल्टा बुना। इन्हीं चार फंदों को हम बार बार रिपीट करते जाएंगे। ये देखिए धागा आगे घुमाया और फिर से इन्हीं तीन फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। अब एक फंदा सिंपल बुनेंगे इस तरह से उल्टा और फिर से यही बनाएंगे चार फंदों का डिजाइन। ये तीन फंदे इकट्ठे लेंगे सिलाई पर, ये तीन फंदे लिए। इसके बाद हमें इनको बुनना है। देखिए ये हमने इनको बुना, धागा घुमाएंगे। ये हमारा दूसरा फंदा हो गया, धागा घुमाया हमने, एक बार फिर से बुनेंगे। ये हमारा तीसरा फंदा हो गया। अब एक फंदा फिर से बुनेंगे और देखिए अब हमारी सिलाई पर चार फंदे हैं। चार में से हम तीन को इकट्ठा बुनेंगे पहले।
ये इकट्ठे हमने बुने, धागा घुमाएँगे और फिर से इन्हीं तीनों को बुनेंगे। अब देखिए लास्ट फंदा बचा, इसको उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से ये हमारी दूसरी सिलाई रो टू कंप्लीट हो गई। अब आ गए हैं देखिए हम राइट साइड में। इसमें हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे, एक एक करके यहाँ हम फंदे लेते जाएँगे और इनको सीधा बुनते जाएँगे। देखिए सारे फंदे हमने यहाँ पर बुन लिए। अब तीन सिलाइयाँ देखिए हमारे डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई। ये देखिए डिज़ाइन हमारा दिखना शुरू हो गया है। अब रॉन्ग साइड में आ जाते हैं चौथी सिलाई के लिए। यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, पहले हम यहाँ एज स्टिच बुन लेंगे। ये हमारा जो एज स्टिच है इसको हमने उल्टा बुना। अब देखिए यहाँ से हमें डिज़ाइन शुरू करना है। डिज़ाइन शुरू करने के लिए हमने पहले देखिए तीन फंदों पर बनाया था ये डिज़ाइन, इन तीन फंदों पर बनाया था और बीच में एक फंदा हमने यहाँ पर सिंपल लिया था। इस बार हमें तीन फंदे लेने हैं, जिसमें हम ये बीच वाला फंदा लेंगे जो हमने सिंपल बुना था, और इसके साइड के दो दो एक एक फंदे लेंगे दोनों तरफ के। ये देखिए एक दो तीन, ये तीन फंदे हम लेंगे। तो इसके लिए दो फंदे हम यहाँ पर उल्टे बुन लेंगे। स्टार्टिंग के ये दो फंदे हमने उल्टे बुने। देखिए एज स्टिच के साथ दो फंदे उल्टे बुने तो टोटल हमारे तीन फंदे हो गए। इनको हमने बुन लिया। अब हम डिजाइन कंटिन्यू करेंगे। तीन फंदे लेंगे एक साथ। तीन फंदे लेकर देखिए हमने इनको उल्टा बुन लेना है एक बार, धागा घुमाएँगे और फिर से बुनेंगे। तीन फंदों के वापस हमें तीन फंदे बनाने हैं। तो इस तरह से देखिए ये तीन फंदों के हमने वापस तीन फंदे बना लिए। अब एक फंदा बीच में सिंपल बुनेंगे और फिर से यही दोहराएँगे। ये तीन फंदे लिए, इनको हमने बुना, धागा घुमाएँगे और फिर से इन्हीं तीन फंदों को हम बुन लेंगे। ये देखिए एक फंदा बीच में सिंपल बुनेंगे। ये देखिए तीन फंदे लिए, इनको हमने उल्टा बुना, धागा घुमाकर फिर से इन्हीं तीन फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। अब देखिए सिलाई में हमारे तीन फंदे हैं, तीनों को एक एक करके उल्टा बुन लेंगे। जैसे हमारे स्टार्टिंग में तीन फंदे आए थे, ऐसे ही हमारे इस बार लास्ट में भी तीन फंदे आ गए हैं।
तो देखिए, ये चौथी सिलाई हमारे डिज़ाइन की यहाँ पर कंप्लीट हो गई। चार सिलाइयों का हमारा ये डिज़ाइन था और देखिए, ये डिज़ाइन हमारा इस बार कंप्लीट हो गया। अब हम इन चार सिलाइयों को ही बार बार रिपीट करते जाएँगे। तो देखिए, ये डिज़ाइन हमारा, ये देखिए, इस तरह से दिखेगा। ये देखिए, इस तरह से ये डिज़ाइन हमारा बन जाएगा। देखिए, कितना सुंदर ये लग रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.